ए बी जनकारी एजुकेशनल यूटूब चाइनल में पूना आपका एक पर फी स्वागत है जैसा कि आपको जनकारी है कि इस चाइनल के माध्यम से विद्यार्थियों कौन एक प्रकार की सहायता पहुचाई जाती है जैसे कौप परिक्षा कौन होगी ये कौन वेकेंसी निकल कर रहे हैं तो इस वीडियो के ध्यान प्रफ्वक सुनिए कि हो सकता है कि ये वीडियो के माध्यम से आपके सी नोक्री की जनकारी प्राप्त कर सके और आपके नोक्री प्राप्त हो जाए तो जैसा कि आप असक्रीन पर देख रहे हैं कि रेलेवे में एक लाख तीस हजार प आप, मिनिस्ट्रियल और टेकनिकल पदों के लिए जल्द ही आवेदन भरे जा सकेंगे। कुल एक लाख तीस हजार पदों पर न्युक्तियों की सुचना रेलेवे के अभियत्थी त्यारी में लग गये हैं। आगे जनकार इस प्रकार है कि नन टेकनिकल स्रेणी के तहते टिकट कलक्टर, टाइपिस्ट, टी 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 ए, असिस्टेंट अस्टेशन मास्टर जैसे पद परमुख हैं। 28 फरावरी से इन पदों के लिए फर्म भरे जा सकते हैं। दूसरी कटेगरी में पारा मेडिकल, अस्टाफ के कई पद हैं। चार मार्च से इस स्रेणी के तहत आवेदन की जा सकेंगे। तिसरी कटेगरी मिनिस्ट्रियल पदों जैसे लाउस्ट टेंट, जुनियर ट्रांसलेटर आदी हैं। इन पदो पर 8 मार्च से फ़ारं भरा जा सकेगा। इसके आलावा और भी है कि छोधी स्रेणी के लिए, जैसा कि आप और स्क्रीर पर देख रहा हैं। चोधी स्रेणी के लिए टेक्निकल पदों पर 12 मार्च से पर आवेदन की जा सकेगा। इस स्रेड़ी में जुनियर, इंजिनियर, गैंग मैन, गेट मैन जिसे पद हैं पर इच्छा भी सिस्तर के डाक्टर एमरहमान ने बताया कि छातरों को अभी से स्ट की प्रेक्टिस में लग जाना चाहिए क्योंकि इतनी भार जो वेकेंसियां भारी मत्रेम आई है इससे अधि अधिक छात्रों को नोकरी प्राप्त करने के संभावना है तो यह हुगा आपका रेलेवे समंधित समंधित कोई भी वेकेंसी कब आने वाली है कैसे आनी है इसकी त्यारी कैसे करें इस सभी चीजों का आप जनकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो निशीत रूप से यह भी और बताना चाहते हैं कि अगर आप किसी भी competition के त्यारी करना चाहते हैं तो इस channel के माध्यां से आप update जनकारी पराप्त कर सकते हैं अगर अपने सीधी मोबाइल पर प्राप्त करना चाहते हैं तो जो है अपना WhatsApp नमबर जो है कमेंट कर सकते हैं जिसे से सीधे आपके मोबाइल पर पूरी जनकारी मिल जाएगी तो हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे कि रेलेवे में पास करने के लिए रेलेवे के नोक कारी जो आपका स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा है उसको सब्सक्राइब किजिए और बेल आइकन को जरूर टच किजिए दूसरी बात एक और है कि आप सिधे मोबाइल पर पर जनकारी प्राप्त करना चाहते हैं अपना WhatsApp नमबर अपना जरूर कमेंट करें इसी साथ हम वी जय भारत